Kashmir का tulip garden जो एशिया का सबसे बड़ा tulip garden है, आजकल पब्लिक के लिए खोल दिया गया है। Indira Gandhi tulip garden जो कि Dal Lake और Jarban Hills के बीच में पड़ता है, वो अभी पब्लिक के लिए खोल दिया गया है। ये एशिया का सबसे बड़ा tulip garden है और ये टूरिस्ट को बहुत ही अट्रैक्ट करता है। इसकी ओपनिंग सेरेमनी में जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा जी ने कहा कि इस साल यह garden में आपको Tulip की 68 varieties देखने को मिलेंगी और जो garden के इंचार्ज है उन्होंने कहा कि 15 लाख Tulip flowers जो डिफरेंट कलर्स और प्रजातियों के हैं, इनके कारण इसे Siraj Bag भी कहा जाता है। यहाँ फूलों की और भी प्रजातियाँ हैं जैसे कि हाइथिन्स, डैफोडिल्स, मस्करी और साइनेमिन्स भी आपको देखने को मिलेंगे। इनके मुताबिक हर साल garden में फूलों की नई नई varieties देखने को मिलेंगी। इस साल हमने फाउंटेन चैनल को भी बढ़ा दिया है। उन्होंने इंश्योर किया है कि Tulip flowers कम से कम एक मंथ तक रहेंगे और फिर हमारे हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट इसे सिस्टमेटिक वे से प्लांट करता रहेगा। एलजी मनोज सिन्हा जी के मुताबिक 2022 में इस garden में विजिटर्स की संख्या तीन लाख साठ हज़ार थी, जो अब तक की सबसे अधिक है जब से यह garden खुला है। उन्होंने आशा व्यक्त किया है कि इस साल भी पिछले साल की तुलना में ज़्यादा विजिटर्स आएंगे और उन्होंने ये भी बताया है कि एक और नया tulip garden Jammu रीजन के संसारपुर में खोला जाएगा। आपको बता दें, Indira Gandhi memorial tulip garden पहले Siraj Bag के नाम से जाना जाता था, जो 2008 में गुलाम नबी आज़ाद के द्वारा इनॉग्रेट किया गया था। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें।